क्लास 10th science में रासायनिक समीकरण संतुलित करना हमें आना चाहिए, तो हम रासायनिक समीकरण को संतुलित करते हैं। जैसे मान लीजिए एक हमारे पास रासायनिक समीकरण है NaOH plus H two S O four, N A two S O four plus H two. तो तीर के निशान के दोनों तरफ जो तत्व हैं, जैसे यहाँ सोडियम है, हाइड्रोजन है, तो तीर के निशान के दोनों तरफ के जो तत्व हैं उनके परमाणुओं की संख्या समान होना चाहिए। मतलब इधर जितने परमाणु किसी तत्व के हैं उतने ही परमाणु इधर होना चाहिए। यौगिक के स्ट्रक्चर को हमें डिस्टर्ब नहीं करना है। जो यौगिक का फॉर्मेशन है उसमें हम कहीं भी बीच में, जैसे H two S O four लिखा है तो इसको H three S O four नहीं करेंगे या N A O H twice नहीं करेंगे। मतलब अपनी ओर से स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब नहीं करना है, केवल इनके यहाँ आगे की तरफ हमें कुछ अंक लगाना है, 1 2 3 4 आदि। ये होता है रासायनिक समीकरण को संतुलित करना। अब हम, हम, हम यहाँ अवस्था नहीं लिख रहे हैं, केवल जस्ट संतुलन कर रहे हैं। तो देखिए इस पहले समीकरण को हम संतुलित करने का प्रयास करते हैं। तो अगर हम देखें तो यहाँ लिखा है Na2 और यहाँ लिखा है केवल Na। तो ये hit and trial मेथड है, मतलब हम देखते हैं यहाँ 2 लगाकर देख लेते हैं। तो 2 लगाकर देखने पर क्या होता है इसको हम देखते हैं। तो हमने इसको यहाँ 2 लगाकर देखा तो ये हो गया twice N A O H plus H two S O four, N A two S O four plus H two O. तो यहाँ जब हमने 2 लगाया तो अब हमारे पास में क्या हुआ, देखिए हाइड्रोजन यहाँ 2 हो गए और 2 यहाँ है तो 4 हाइड्रोजन हो गए, है ना। और यहाँ है हमारे पास 2 हाइड्रोजन। तो हमारा अगला काम ये हुआ कि हमने सोडियम को तो यहाँ N A two A two N A हो गया, तो यहाँ हाइड्रोजन 2 है और यहाँ हाइड्रोजन 4 बन रहे हैं, तो हम इसको 4 करने के लिए यहाँ 2 का गुणा कर देते हैं। तो ये, ये भी देखिए अब अगली स्ट्रक्चर में ये क्या बन के आने वाला है, क्योंकि ये अभी बैलेंस नहीं हुआ है पूरी तरह से, है ना। तो अब हम यहाँ पर 2 का गुणा करके देखते हैं, तो देखिए twice N A O H plus H two S O four, N A two S O four plus two H two O. अब हमारे पास एन ए दो हो गए, ये एन ए टू, हाइड्रोजन इसमें 4 हो गए, ये 4 हाइड्रोजन। ऑक्सीजन को देख लीजिए, ये 2 यहाँ है और 4 यहाँ है, 6, तो ये 4 यहाँ और 2 यहाँ, ये हो गए 6, ठीक है ना। तो ये इस तरीके से सल्फर, तो ये वैसा का वैसे स्ट्रक्चर इसमें चेंज हुआ ही नहीं है। तो इस तरीके से समीकरण हमारी बैलेंस हो गई। अगली समीकरण को अगर हम देखें तो N A C L plus A G N O three, A G C L plus N A N O three, ये जस्ट एक आप देख रहे हैं कि डबल डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, द्विविस्थापन हो रहा है, आयंस का एक्सचेंज हो रहा है, केवल आयनों का आदान प्रदान है। तो ये हमारी ये बैलेंस इक्वेशन हमारी हो ही चुकी है। अब ये आयनों का आदान प्रदान है तो इसमें तो जस्ट सिंपली कुछ नहीं करना है, एन ए ने ए जी की जगह ले ली और ए जी ने एन ए की जगह ले ली, और ये बैलेंस इक्वेशन है। मतलब यहाँ पर जितना एन ए है उतना ही यहाँ पर है, जितना ए जी है उतना ही यहाँ है, जितने सी एल है उतना ही है, जितने एन ओ थ्री है उतना ही है, मतलब ये पूरा का पूरा वैसा का वैसा ही है।
अब अगली इक्वेशन हमारी बन रही है B A C L two plus H two S O four B S O four plus S C L. अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ बी ए, यहाँ भी बी ए, अब यहाँ सी एल टू है और यहाँ सी एल है, तो डेफिनेटली यहाँ हम दो का गुणा कर लेते हैं, फिर देखते हैं आगे, क्योंकि ये तो हिट एंड ट्रायल है, ये हमें देखना है क्या होता है इसमें। तो देखिए अगर हम यहाँ दो का गुणा करते हैं तो देखिए ये हो जाता है B A C L two plus H two S O four B S O four plus two S C L, ठीक है, दो का गुणा कर लिया ताकि हमारे क्लोरीन दो हो जाए। अब जब हमारे क्लोरीन दो हो गए तो यहाँ हमारे पास दो हाइड्रोजन भी आया है, तो क्या हाइड्रोजन यहाँ पे दो है? बिल्कुल है। एस ओ फोर ये बना हुआ है यहाँ पर, स्ट्रक्चर कोई दिक्कत नहीं है, बी ए को हमने डिस्टर्ब किया ही नहीं। तो ये हमारी इक्वेशन क्या हुई, ये बैलेंस हो गई, ये हमारी समीकरण क्या हुई, संतुलित हो गई। अब हम इस समीकरण को देखते हैं, थोड़ा आप टिपिकल लग रहा है पर डरिएगा मत। देखिए यहाँ पर H N O three plus C A O H twice C A N O three whole twice plus H two O. अगर इसको आप ध्यान से देखें तो यहाँ देखें तो एक हाइड्रोजन ये हो रहा है और दो ये यहाँ है, तो हाइड्रोजन हो गए दो और एक तीन, ठीक है। अब यहाँ देखिए कितना हाइड्रोजन है, दो ही है। अब यहाँ ये तीन हो रहे हैं, यहाँ ये दो है, तो अगर हम ऐसा करें कि यहाँ दो का गुणा कर दें तो हाइड्रोजन हमारे पास दो और दो चार हो जाएंगे, और यहाँ भी दो का गुणा कर दें तो दो और दो चार हो जाएंगे। फिर देखते हैं, है ना, देखिए समझ में आ रहा है, ये एक हाइड्रोजन है, ये दो हाइड्रोजन, तो एक और दो तीन है, तो यहाँ दो का गुणा कर देते हैं तो ये चार बन जाएंगे, और यहाँ भी दो का गुणा कर दें तो ये भी चार बन जाएंगे। फिर देखते हैं, तो देखिए अगर हमने ऐसा किया, यहाँ दो का गुणा किया तो अब देखिए दो हाइड्रोजन और ये दो हाइड्रोजन चार हो गए, ये यहाँ चार हाइड्रोजन, ठीक है। अब हमने चूंकि यहाँ जो जो भी डिस्टर्ब किया उसको एक बार चेक कर लें। एन ओ थ्री, ये देखिए दो है ना, अभी एन ओ थ्री को मैं पूरा पूरा गिन रहा हूँ, है ना, वैसे मुझे नाइट्रोजन ऑक्सीजन गिनना चाहिए कि नाइट्रोजन दो ऑक्सीजन छः, तो ये नाइट्रोजन दो और ऑक्सीजन छः, ठीक है ना। तो ये बराबर बराबर हो रहा है, इसका मतलब ये है कि हमारी इक्वेशन यहाँ पे क्या हो गई है, यह पूरी तरीके से क्या हो गई है, बैलेंस हो गई है, क्योंकि ये देखिए जो चेंजेस होने वाले थे वो पूरी पूरी तरह से हमने काउंट कर लिया है ना। देखिए यहाँ पर ये टू लगाने से ऑक्सीजन टू हुआ है, तो यहाँ भी ऑक्सीजन टू है हमारे पास ऑलरेडी उपलब्ध है, कैल्शियम में तो कोई चेंज है ही नहीं, है ना, और हाइड्रोजन को देखकर हमने बैलेंस किया है। तो इस तरीके से हम इक्वेशन को बैलेंस कर सकते हैं। धन्यवाद।